Uh, students, this is your English translation book and in today class we will read and complete the lesson number 25 24. Name of the chapter is negative and interrogative sentences. इसमें हम निगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को रीड करेंगे। निगेटिव जिसमें नॉट लगता है, इंटरोगेटिव जिसमें क्वेश्चन होता है। तो निगेटिव सेंटेंस को सबसे पहले हम रीड करेंगे। इसमें लिखा है उसके पास धन नहीं था। यहाँ पे पास से रिलेटेड हमने अभी उससे पहले भी रीड किया था कि पास में हैज़ और हैव का यूज़ करते हैं हम। सिंगुलर के साथ हैज़ करेंगे और प्लूरल के साथ हम हैव का यूज़ करेंगे। तो उसके पास धन नहीं था, नहीं के लिए हम नॉट लगाएंगे, नो का यूज़ करेंगे, यानी हैज़ और हैव के ठीक आगे हम नो लगा देंगे। उसके यानी ही, पास के लिए हैज़ आ जाए, हैज़ आ जाएगा, नहीं के लिए नो, धन के लिए money. He has no money. उस स्त्री के पास अंगूठी नहीं है। उस स्त्री के पास अंगूठी नहीं है, स्त्री यानी वुमेन के लिए यूज करना है, तो हम यहाँ पे इसके लिए शी लगाएंगे। शी पास के लिए हैज आ गया, नहीं नो, अंगूठी ring. She has no ring. हमारे पास पुस्तकें नहीं हैं। हमारे पास यानी हमारे यानी वी, पास के लिए have use करेंगे क्योंकि प्लूरल है यहाँ पे। नहीं नो, पुस्तकें books. We have no books. उनके पास पेंसिलें नहीं थी। उनके यानी दे, यहाँ पे था थी के था का यूज हुआ है तो ये पास्ट में हम हैड का यूज करेंगे और सिंगुलर और प्लूरल के साथ दोनों एक ही यूज होता है। तो यहाँ पे they had और हैड के बाद में नो आ जाएगा, पेंसिलें के लिए पेंसिल्स हो जाएगा। They had no pencils. उनके पास मकान नहीं है। उनके दे प्रेजेंट की बात हो रही है तो हैव हो जाएगा। प्लूरल, प्लूरल है दे, एक से ज्यादा है इसमें पर्सन, तो they have no मकान नहीं तो no house. They have no house. तुम्हारे पास स्कूटर नहीं था, you had था यानी हैड आएगा, you had no scooter. अब यहाँ पे इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव में क्या है, ये जो हैज और हैड का यूज किया है हमने, इसको हम सबसे पहले करेंगे। क्या मोहन के पास चाकू है, अ, सोहन के पास चाकू है, तो सोहन हैज अ नाइफ, तो हैज जो है बाहर आ जाएगा, हैज सोहन अ नाइफ। क्या तुम्हारे पास मुर्गियां हैं, you have hen hence, तो you have की जगह have you hence हो जाएगा। ठीक है, जैसे ये है सिंपल में क्या हो जाएगा, सिंपल में तुम्हारे पास मुर्गियां हैं, you have hens. तो जब हम इसको इंटेरोगेटिव करेंगे तो have you hence हो जाएगा। ठीक है, हैव जो है उसको सबसे पहले यूज करेंगे, have you hence, तो क्वेश्चन बन जाएगा। क्या उनके पास चार कमीजें हैं? तो सब सिंपल में क्या होगा, दे, अ, कमीजें थी हैं तो दे हैड फोर शर्ट्स हो गया, तो सिंपल ये हो गया। तो हैड फिर इंटरोगेटिव बनाने के लिए हम हैड का यूज सबसे पहले करेंगे, हैड दे फोर शर्ट्स। क्या तुम्हारे पास कोई कलम नहीं थी? हैड यू नो पेन। क्या उसके पास एक लाठी है? हैज ही आ स्टिक। क्या अपने आपके दो हाथ हैं? हैव यू टू हैंड्स। अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा लर्निंग पॉइंट में हम रीड करेंगे। नेगेटिव सेंटेंस में हैज, हैव या हैड के बाद ही नो लगाते हैं। इंटेरोगेटिव में हैज, हैव, हैड से वाक्य आरंभ होता है, यानी है जो सिंपल में सब्जेक्ट के बाद में होता है तो हम, अ, इंटेरोगेटिव में हैज, हैव, हैड को सबसे पहले लगाएँगे। ठीक है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। अब आता है इसका, अ, जो एक्सरसाइज है। अब यहाँ पे लिखा है उसका घर नहीं है। उसका घर नहीं है मतलब कि पास, उसके पास घर नहीं है, तो इसका सेंटेंस हो जाएगा कि ही हैज नो हाउस। मेरे पास कॉपी नहीं है, I have no notebook. Notebook copy का मतलब ये होता है जिसमें हम नोट करते हैं उसको नोटबुक बोला जाता है, reading बुक, अ, बुक होती है। लड़की के पास पुस्तक नहीं है, तो लड़की यहाँ पे एक है तो गर्ल हैज नो बुक। उसके पास फल नहीं थे, ही हैड नो फ्रूट्स, यानी थे के लिए हम हैड का यूज करेंगे। क्या मोहन के पास गेंद है? हैज मोहन आ बॉल। क्या तुम्हारी दो आँखें हैं? हैव यू टू आईज। क्या उसके पास कोई घड़ी नहीं है? Has he no any watch. Simple में क्या हो जाएगा? He has no any watch. तो क्या क्वेश्चन बनाने के लिए has he no any watch हो जाएगा। क्या उस स्त्री के तीन बेटे थे? थे है तो हैड आएगा, had she three son, sons हो जाएगा यहाँ पे। क्या धोबी के पास वस्त्र नहीं थे? हैड वॉशरमैन नॉट क्लॉथ्स। क्या किसान के पास दो बैल थे? हैड फार्मर टू ऑक्सन। तो ये आपका, अ, ट्रांसलेशन हो गया चैप्टर नंबर, अ, जो एक्सरसाइज है वो लेसन ट्वेंटी फोर का। तो आपने इस चैप्टर को अच्छे से रीड करना है और, अ, जो एक्सरसाइज है उसको बुक में करने के साथ में प्रैक्टिस भी करना है कॉपी पे। Okay, thank you.